नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप News4Nation पर हैं। भूमिहारों के लगातार तल्ख होते तेवर और बीजेपी को लगातार दी जा रही धमकियों के बाद अब bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा के सांसद सुशील मोदी ने एक के बाद एक कई बयान देकर के इस पूरे वोट बैंक को एक बार फिर से बीजेपी के साथ रखने की बात कही है। बता दें कि बोचहा उपचुनाव में आए चुनावी नतीजों के बाद से लगातार इस बात की चर्चा हो रही है कि bihar के भूमिहारों का जो मोह है वो भंग हो चुका है बीजेपी से। शायद यही वजह है कि वो तेजस्वी यादव के साथ मंच साझा कर रहे हैं और कई कार्यक्रमों में लगातार बीजेपी के खिलाफ आवाज बुलंद की जा रही है। सुशील मोदी की तरफ से एक के बाद एक कुल चार ट्वीट्स किए गए हैं। सुशील मोदी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि bihar विधान परिषद का एक चुनाव या उपचुनाव किसी दल पर किसी समाज के भरोसे का एकमात्र पैमाना नहीं हो सकता। सबको पता है कि परिषद के चुनाव किस आधार पर होते हैं। हाल के चुनाव में यदि पार्टी से कोई गलती हुई है तो उसे सुधारा जाएगा और सम्मान देने में कोई कमी नहीं की जाएगी। ऊंची जातियों को दस प्रतिशत आरक्षण देने का विरोध करने वाली लालू प्रसाद की पार्टी आज किस मुंह से Bhumihar ब्राह्मण समाज की हितैषी बन रही है? लालू राबड़ी राज में Bhumihar ब्राह्मण समाज का जितना अपमान उत्पीड़न हुआ उसे कभी नहीं भुलाया जा सकता। उस दौर में जाति पता कर उनका नरसंहार हुआ और उन्हें पलायन के लिए मजबूर किया गया था। सुशील मोदी आगे लिखते हैं कि भाजपा ने ही Bhumihar समाज को पहली बार केंद्रीय मंत्री का पद दिया। bihar में भाजपा कोटे से आज दो कैबिनेट मंत्री और विधानसभा अध्यक्ष इसी समुदाय से हैं। ब्राह्मण Bhumihar समाज को भाजपा ने हमेशा यथोचित सम्मान दिया है। साल दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में Bhumihar समाज के पंद्रह और ब्राह्मण समाज के कुल ग्यारह यानी कि कुल छब्बीस लोगों को पार्टी ने टिकट दिए, जबकि राजद ने इन दोनों जातियों का अपमान करते हुए केवल एक टिकट दिया था। आज ये किस मुंह से सम्मान की बात कर रहे हैं? दरअसल तेजस्वी यादव और आरजेडी पूरी तरीके से अपने आप को ए टू जेड की पार्टी बताने की कोशिश कर रही है, भूमिहारों के हितैषी बनने की कोशिश कर रही है। और इन तमाम खबरों के बीच में अब बड़ी खबर यह है कि लगातार जिस तरीके से Bhumihar समाज, Bhumihar ब्राह्मण समाज के जो लोग हैं जिस तरीके से आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, बीजेपी को खुली चुनौती दे रहे हैं कि उनको अगर bihar में स्थापित करने के लिए इस पार्टी ने जी जान लगाया है तो ख़त्म करने के लिए भी यही पार्टी जो है आखिरी कील ठोकेगी। और इसके बाद ही लगातार चर्चा शुरू हो गई है। सुशील मोदी ने तमाम किए गए कार्यों को गिनवाते हुए कहा है कि bihar में Bhumihar ब्राह्मण समाज के लिए अगर अगर किसी पार्टी ने कुछ किया है तो वो सिर्फ और सिर्फ बीजेपी है। और जो लोग आज Bhumihar ब्राह्मण समाज के हितैषी बनने की बात कर रहे हैं उन्होंने तो नरसंहार तक करवाया था नाम और जाति पूछ करके। ये तक कहा है कि उनका अपमान तो इस कदर था कि साल दो हज़ार जो चुनाव विधानसभा के हुए उन चुनाव में सिर्फ एक टिकट दे करके जाति से जुड़े लोगों का अपमान किया गया था। जाहिर तौर पर bihar के अंदर जो है Bhumihar ब्राह्मण एकता मंच हो, परिषद हो, ऐसे अलग अलग जो जो संगठन है उन संगठनों की तरफ से लगातार एक के बाद एक आवाज़ बुलंद की जा रही है और उन आवाज़ों के सहारे जो है बीजेपी के साथ साथ जो है तमाम पार्टियों पर प्रेशर बनाया जा रहा है और इसको हाथों हाथ कैच करने की कोशिश में है तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव ने साफ कहा है कि उनकी जो पार्टी है आ, वो सबका सम्मान करेगी, जो गलती पहले हो चुकी है उस गलती को दोहरा नहीं जाएगा। तो बीजेपी इन तमाम तरह के बयानों से एक तरीके से कि बेचैन हो गई है। patna में आज भी एक बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया गया जिसमें Bhumihar जाति से आने वाले बड़े नेताओं ने एक मंच पर अपनी आवाज़ रखी और इसके साथ ही जो दिख रहा है वो ये कि बीजेपी अब एक बार फिर से कहें कि भूमिहारों को मनाने की में लग गई है, Bhumihar ब्राह्मणों को साथ रखने की बात कर रही है और कहा है कि कोई गलती हुई है तो उसको सुधारा जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।